Hello friends, it's Sapna, welcome to my channel. I hope you all doing well. So friends, आज हम इस video में बात करने वाले हैं Crypto Market के बारे में कि आखिर क्यों आपको Crypto Market के अंदर लॉस होता है। सो, ये वीडियो बिगनर्स के लिए भी बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट होने वाला है। सो मेक श्योर कि आप वीडियो एंड तक देखें और वीडियो को लाइक ज़रूर कर दें। इंडिया में 0.5% से कम लोग हैं आज के टाइम में Crypto Market के अंदर, जबकि बात करें अदर्स कंट्री की तो ये परसेंटेज काफ़ी ज़्यादा है। काफ़ी सारे रीजंस हैं, जैसे लैक ऑफ नॉलेज है, रिस्क एपेटाइट है, फ्रॉड एंड स्कैम जो पास्ट में हुए हैं उनकी वजह से लोग रिस्क नहीं लेना चाहते हैं इस field में। जबकि वहीं पे बात करें Satoshi Nakamoto, Chris Larsen, Joseph Lubin, Changpeng Zhao, ये कुछ ऐसे नाम हैं जिनकी लाइफ चेंज की है यहाँ पर बिटकॉइन ने। 2020 के अंदर मोस्ट प्रॉफिटेबल एसेट की बात करें तो बिटकॉइन टॉप पर है 16% के बेनिफिट के साथ, वहीं पर गोल्ड सेकंड नंबर पर है 13% बेनिफिट के साथ। और बात करते हैं अगर स्टॉक की, ऑयल की, रियल एस्टेट की, तो आप देख सकते हैं ये सब माइनस में है यहाँ पर। वैसे ही 2017 के अंदर भी bitcoin top most profitable asset बना हुआ था, जब बिटकॉइन ऑल टाइम हाई पर गया था $19,000 का। इसके बावजूद भी लोग Crypto Market से उतना बेनिफिट नहीं निकाल पा रहे हैं। मैं आप लोगों के साथ एक फॉर्मूला शेयर करना चाहती हूँ जिससे आप Crypto Market में ज्यादा से ज्यादा प्रॉफिट कमा सकते हैं। तो यहाँ पर पहले मैं आप लोग से एक क्वेश्चन पूछना चाहूंगी, आप इसका आंसर जरूर सोचिएगा कि आप 10 रुपए कमाने के लिए 100 रुपए लगाना सही है या 10 रुपए कमाने के लिए 300 रुपए लगाना सही है। क्योंकि अगर आप 100 रुपए लगाते हैं उस 10 रुपए को कमाने के लिए तो आपका यहाँ पर जो प्रॉफिट है वो 10% का होता है। वहीं अगर आप 300 रुपए लगाते हैं उस 10 रुपए को कमाने के लिए तो आपका प्रॉफिट सिर्फ और सिर्फ 3.33% का होता है। ओवरऑल मेरे समझाने का मतलब सिर्फ इतना है कि आप सस्ती चीज खरीद के उससे ज्यादा से ज्यादा बेनिफिट बुक करें। अगर आप 3.33% का ही बेनिफिट कमाना चाहते हैं तो इससे अच्छा है आप गोल्ड में ही इन्वेस्टमेंट करते हैं। अब यहाँ पर मैं आप लोग को एक ग्राफ दिखाती हूँ कि आपको किस टाइम पर बाय करना चाहिए। अब यहाँ पर इस चार्ट की हेल्प से मैं आप लोग को समझाने की कोशिश करती हूँ कि आखिर किस टाइम पे आपको एंट्री लेनी चाहिए कि आपको ज्यादा से ज्यादा प्रॉफिट हो और चांसेस ऑफ लॉस यहाँ पर कम हो जाएं। तो यहाँ पर आप देख रहे हैं ये पिछले एक साल का मैंने यहाँ पर जो चार्ट है वो लिया हुआ है। तो यहाँ पर 2019 के अंदर बिटकॉइन जो है वो $12,000 के अराउंड पर था। इस टाइम पर लोग फोमो में आकर के बाय करने की कोशिश करेंगे, बट अगर आप इस टाइम पर बाय करते हैं तो हो सकता है बिटकॉइन यहाँ से थोड़ा सा अप जाए, यहाँ से 13,000 हम मान लेते हैं कि बिटकॉइन यहाँ से जा सकता है, चांसेस हैं 10%। बट अगर आप इस टाइम पे बाय करते हैं तो आपके चांसेस ऑफ जो प्रॉफिट हैं वो काफ़ी कम है। वहीं पर अगर आप बिटकॉइन के डाउन ट्रेंड का वेट करते हैं और यहाँ पर अगर इसके अराउंड बिटकॉइन को बाय करते हैं तो यहाँ से आपके जो चांसेस ऑफ प्रॉफिट है वो यहाँ पे काफ़ी ज़्यादा बढ़ जाते हैं, रेदर देन कि आप इसको पीक पर बाय करें। आप यहाँ पर बाय कर सकते हैं, आप यहाँ पर बाय कर सकते हैं। मेरा मतलब ये है कि जब बिटकॉइन डाउन ट्रेंड में है उस टाइम पर अगर आप बाई करते हैं तो आपके प्रॉफिट के चांसेस ज़्यादा हैं। अब मैं आप लोग को पाँच दिन पहले का एक एग्जांपल लेके यहाँ पर दिखाना चाहूँगी कि पाँच दिन पहले जो बिटकॉइन का रेट है वो यहाँ पर नाइन्टी फोर हंड्रेड डॉलर तक का गया था। उस टाइम पे काफ़ी सारे लोग मैसेज कर रहे थे कि मैम क्या हमें बिटकॉइन बाय कर लेना चाहिए, बिटकॉइन दस हज़ार डॉलर का जा सकता है। तो यहाँ पर मैं बता दूं कि अगर आप नाइन्टी फोर हंड्रेड डॉलर के अराउंड पर बिटकॉइन को बाय कर लेते फोमो के चक्कर में कि बिटकॉइन दस हज़ार डॉलर का जाने वाला है, तो मान लेती हूं मैं कि एक परसेंट बिटकॉइन दस हजार डॉलर का भी उस टाइम पे चला जाता, लेकिन यहाँ पर जो आपके चांसेस हैं प्रॉफिट के वो काफी कम है, क्योंकि बिटकॉइन ऑलरेडी पीक पर है। तो हमें यहाँ पर वेट करना है, हमें ग्रीडी नहीं बनना, दूसरों को देखकर हमें यहाँ पर अपने पैसे को इन्वेस्ट नहीं करना है, हमें यहाँ पर वेट करना है बिटकॉइन के डाउन जाने का। और एक बार जब ये डाउन ट्रेंड पकड़ लेता है तो यहाँ पर हम 7200 टू 7500 डॉलर के अराउंड पर हम अगर यहाँ पर बाय करते हैं तो हमारे जो प्रॉफिट के चांसेस हैं वो काफ़ी ज़्यादा बढ़ जाते हैं, क्योंकि ऑलरेडी हम प्रॉफिट में हैं कि हमने बिटकॉइन को 9400 पर ना खरीद के हमने 7200 डॉलर के अराउंड पर बिटकॉइन को परचेज किया है। अब मैं आपको यहाँ पर एक चीज़ और समझाना चाहती हूँ कि अगर आपने 7200 डॉलर के अराउंड बिटकॉइन को परचेज कर लिया है तो इस टाइम पे आपको पैनिक नहीं करना है, क्योंकि यहाँ पर जैसे हम सोच रहे हैं कि बिटकॉइन यहाँ से अप जा सकता था 400-500 डॉलर, वैसे ही बिटकॉइन यहाँ से थोड़ा डाउन भी जा सकता है। बट यहाँ पर आपके परसेंटेज ऑफ प्रॉफिट काफी ज्यादा है रेदर देन अगर आप 9400 डॉलर के अराउंड बिटकॉइन को बाय करते हैं तो यहाँ पर आपके परसेंटेज ऑफ प्रॉफिट इस कंपैरिजन में काफी कम होते हैं। अब यहाँ पर बिटकॉइन का कुछ हिस्टोरिकल डाटा है जो मैंने निकाल कर रखा है 2015 से लेकर 2020 तक का, जिसमें मैंने उस ईयर के अंदर जो लोएस्ट प्राइस गया है बिटकॉइन का और जो हाईएस्ट प्राइस गया है बिटकॉइन का वो रखा है। यहाँ पर आप देख सकते हैं अगर आप बिटकॉइन को डाउन ट्रेंड के अराउंड पर बाय करते हैं, मींस किसी भी पर्टिकुलर ईयर में आप अगर लोएस्ट प्राइस पर या फिर उसके अराउंड बिटकॉइन को बाय करते हैं तो उसी पर्टिकुलर ईयर में आपको बिटकॉइन ने काफी अच्छा बेनिफिट दिया है। जो परसेंटेज ऑफ प्रॉफिट है आपका वो यहाँ पर काफी अच्छा है। ओवरऑल मेरा कहने का मतलब सिर्फ इतना है कि आपको Crypto Market के अंदर ग्रीडी नहीं बनना है, लालच नहीं करना है, आपको पैनिक सेल नहीं करना है, सस्ते रेट पर बिटकॉइन को बाय करना है, दूसरों को देखकर एंट्री नहीं लेनी है कि किसी ने बहुत ज्यादा बिटकॉइन से अर्निंग कर ली तो उस टाइम पर हाई रेट पर आप एंट्री ले लें। ये सारी चीजों का आप अगर ध्यान रखते हैं तो डेफिनेटली Crypto Market के अंदर आपको काफी अच्छा बेनिफिट हो सकता है। आपका क्या ओपिनियन है इसके बारे में मुझे कमेंट सेक्शन में जरूर बताइएगा। अगर आपको वीडियो इन्फॉर्मेटिव लगा है तो लाइक जरूर करें, शेयर जरूर करें इस वीडियो को और मेरे चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर दें, क्योंकि इसी तरह की वीडियोस मैं आप लोग के लिए लाती रहती हूँ, जो कि उम्मीद करती हूँ आप लोग के लिए काफी ज्यादा हेल्पफुल रहेंगी। मिलते हैं आपसे नेक्स्ट video में। Till then take care and bye bye.